तो थोड़ी सी रिसर्च करने के बाद पता चला कि हरकी बौडी के पास एक बहुत ही पुराना मंदिर है जो कि जहां पर माता ने स्वयम्भू के आतार में जन्म लिया था जहां कि जो मूर्ति है जो स्वयम्भू थी और यह जो मंदिर है यह माता काली का मंदिर जो कि देख सकते हो यहां जो मूर्ति है वो स्वयम्भू है और पास में आपको गुफा भी दिखेगी जहां से ट्रेने आती जाते तो इतना देखने के बाद अब हम चलते हैं अपने एक नया सब्सक्राइब तो क्या आपने कभी सोचा कि हरिद्वार का नाम माया नगरी क्यों प तो उसमें से जब विश्णु द्वारा सुदर्शन चक्र का चलाया गया था तो उसमें यहां पे माता की ना भी और घ्रदे गिरा था जैसा कि आप देख सकते हो यहां पे मुख्य मंदिर में माया देवी के मंदिर की मूर्ति अब यहां से हम आपको ऐसे तीसरे मंदिर पर एक ना दिन चुश्रवात में आज हम एक नया सफर की दोपर बढ़ चुके हैं और इस कडी में हम आज जा रहे हैं 108 नर्मुंडों पे बना मांगाली का मंदिर जिसे कहते हैं तच्छडबुकी काली माता का मंदिर जो कि गंगा नदी के किनारे बसा हुआ एक बहुत ही प्रशिद सक्ति पीट है तो मंदिर में पहुंचने के बाद आप यहां से गंगा नदी, हरिद्वार, शहर और सिवाली परवत की वेंच को आप देख सकते हो और वहां के प्राकतिक नजारों के दर्शन भी कर सकते हो अगर अजिद्वार हैं तो आप यहां पे भी जा सकते हैं जिसे से एक नया अनभौ की प्राप्ति होती है हमारे पीछे काली माता का मंदिर था इतना करने के बाद हम पहुंच गया थे रिशी कुल के पास वहां पे गंगा माता की दर्शन की है जलते हुए सूर्य भगवान को निमश्कार किया और भगवान शासिरबात के लिए के निकल पड़ेते हमें एक नए सब्सक्राइब करेंगा तो मिलते हैं आपको जल्दी नए ब्लॉग तो चैनल पे नए है तो जरूर सब्सक्राइब करिएगा ताकि आने वाले जो नए वीडियो हैं उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और कभी अगर आपको इधर उधर जाने का मौका मिले तो आपको सही गाइडलाइन का जो सही तरीका है वो पहुंच सकें ताकि आपका टाइम परबाद ना हो तो जाते जाते जरूर सब्सक्राइब करिएगा मिलते हैं एक नए ब्लॉग नए वीडियो के साथ थैंक्यू पर वाचिंग डू सब्सक्राइब जय हैं जय भारत